Hello coders, welcome back to the channel. इस वीडियो हम लोग Maps के बारे में देखेंगे। Maps के एग्जांपल को समझने के लिए मैंने क्या किया हुआ है, यहाँ पे index.html का वही पेज लिया हुआ है जिसमें हमने सारे एग्जांपल्स देखे हुए हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं स्क्रिप्ट की फाइल maps.js की फाइल यहाँ पे इंक्लूड कर दी हुई है। ठीक है, चलते हैं Maps के JS के पेज में, सारा हम लोग कोड यहीं करेंगे। सबसे पहले Maps का एक डेफिनेशन देख लेते हैं। ओके, तो मैप क्या होता है? Map is a collection of elements where each element is stored as a key value pair. ठीक है, सारे एलिमेंट्स जो होते हैं यहाँ पे की वैल्यू पेयर के फॉर्म में स्टोर होते हैं। ओके, और आगे क्या बोल रहा है, where the key can be any data type. मतलब जो की होता है वो हमारा वो कोई सा भी डेटा टाइप हो सकता है, लाइक ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, फंक्शन भी हो सकता है, नॉर्मल जो हमारा प्रिमिटिव डेटा टाइप है वो भी हो सकता है। ओके, तो ये डेफिनेशन हम लोग क्या करेंगे, वर्किंग एग्जांपल में इजीली समझ पाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग मैप किस तरीके से डिफाइन करते हैं वो देखते हैं बेसिकली। तो लेट मान लो मैप कोई सा है m1, okay, m1 हम लोग डिफाइन करते हैं। तो मैप कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, इसके लिए हम लोग यूज करते हैं न्यू मैप कंस्ट्रक्टर का। इस तरीके से, इस तरीके से करते हैं। ये हो गया हमारा न्यू मैप कंस्ट्रक्टर। और ये देखिए इस तरीके से हम एक एम्प्टी मैप क्रिएट किया हुआ है हमने। यहाँ पे हमने कोई की वैल्यू पेयर नहीं दिया हुआ है, एक नॉर्मली हमने सिर्फ मैप डिफाइन किया हुआ है। इसको मैं इस तरीके से कर देता हूँ। ठीक है, एम्प्टी मैप हमने यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। चलिए इसको कंसोल लॉग करके देखते हैं क्या दिखाता है। यहाँ पे ऑटो रीलोड ऑन है, यहाँ पे रीलोड हो गया होगा पेज। हम लोग चलते हैं कंसोल पे। यहाँ देखिए, ये देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ पे map zero size zero. It means map में अभी कोई वैल्यू नहीं है और यहाँ पे मैप शो कर रहा है, मतलब ये प्रॉपरली मैप क्रिएट हो चुका है। न्यू मैप कंस्ट्रक्टर का यूज करने के हमने मैप डिफाइन कर दिया हुआ है। ओके, चलिए यहाँ पे एक वैल्यू डालते हैं, नॉर्मल एक की वैल्यू पेयर लेते हैं। ओके, तो लेट से इसको एम्प्टी रहने देते हैं, एक ये एम्प्टी वाला स्ट्रक्चर अलग से रहने देते हैं। हम लोग क्या करते हैं, एक नया मैप क्रिएट करते हैं। Let m2 equals to new new map construct का यूज करना है हमको। यहाँ पे क्या करना है, अब हमको वैल्यू डालना है। तो वैल्यू किस तरीके से डालेंगे, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग की वैल्यू पेयर के फॉर्म में। ओके, तो ये देखिए ये हमारा स्ट्रक्चर, इसके अंदर हम लोग है ना स्क्वायर ब्रैकेट के हम लोग अंदर हम लोग की वैल्यू पेयर्स के फॉर्म में अलग अलग एलिमेंट्स इंटर करेंगे। लाइक पहला मान लो हम लोग लेते हैं एक स्ट्रिंग को एज अ की लेते हैं a1, इसकी वैल्यू ले लेते हैं वन कॉमा ए टू वैल्यू लेते हैं टू। ओके, ये हमने एक दूसरा मैप क्रिएट किया है एम टू के नाम से, जहां पे हमने कुछ वैल्यूज दी हुई है। चलिए इसको कंसोल लॉग करके देख लेते हैं किस तरीके से शो कर रहा है। यहाँ पे देखिए एम टू कर देते हैं हम लोग। ये देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, जीरो पे ए वन, इसकी वैल्यू हो गई वन, ए टू टू। इसको भी हम लोग एक्सपांड करेंगे तो देखो यहाँ पे दिख रहा है की क्या है, यहाँ पे ए वन, इसकी वैल्यू क्या है वन, की क्या है ए वन, वैल्यू वन, सेम यहाँ पे की क्या है ए टू, वैल्यू क्या है यहाँ पे टू। तो देखो इस तरीके से बेसिक एक स्ट्रक्चर आ गया हमारे पास मैप टू का, जिसमें कुछ वैल्यूज है, है ना। अभी यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट्स भी ले सकते हैं एज अ की। जो हमने डेफिनेशन बोला था ना, any data type can be key. तो चलिए हम लोग एक ऑब्जेक्ट, एम्प्टी ऑब्जेक्ट डिफाइन कर लेते हैं। लेट ओबीजे इक्वल्स टू इस तरीके से एक एम्प्टी कर लेते हैं। हाँ, या तो हम लोग इसमें कुछ वैल्यू भी दे सकते हैं, है ना। यहाँ पे दे देता हूँ मैं ए और इसको वैल्यू दे देता हूँ वन। ठीक है, एक नॉर्मल सा ले लिया अपने ऑब्जेक्ट, ये क्रिएट कर दिया। अब चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, इस ऑब्जेक्ट को एज अ की यहाँ पे डालते हैं। ध्यान से देखिएगा, ओबीजे मैंने ऑब्जेक्ट लिया हुआ है, डिफाइन कर दिया वहां पे, उसको एज अ की ले रहा हूँ। ठीक है, इसके लिए मैं वैल्यू कुछ भी ले सकता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे एक वैल्यू ले लेता हूँ इंटीजर थ्री। ठीक है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है, ये ऑब्जेक्ट है एज अ की यहाँ पे स्टोर हो चुका है। ठीक है, इसकी वैल्यू क्या होगी थ्री। इसको एक्सपांड करके देखते हैं, ये देखो की क्या है हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के अंदर की वैल्यू क्या है ए वन। हमने ये की वैल्यू पेयर में यहाँ ऑब्जेक्ट भी है, है ना, ऑब्जेक्ट के अंदर क्या है वो, वो भी यहाँ पे अपने को दिख रहा है। तो जो हमारा की है वो कंप्लीट एक ऑब्जेक्ट एज अ की यहाँ पे आ गया। ठीक है, उसको वैल्यू हमने क्या दिया यहाँ पे थ्री दिया है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट को भी एज अ की ले सकते हैं। लेट से यहाँ पे मैं इसको कमेंट भी कर देता हूँ एक ऑब्जेक्ट करके, तो थोड़ा अच्छे से समझ में आ जाएगा, है ना। यहाँ पे इसको ऑब्जेक्ट कर देते हैं एंड चलिए एक मैं फंक्शन लेता हूँ, क्योंकि डेफिनेशन के अकॉर्डिंग फंक्शन भी हम लोग एज अ की ले सकते हैं। ठीक है, तो एक सिंपल सा फंक्शन लेते हैं, फंक्शन फंक्शन इसको ले लेते हैं ऐड, ठीक है, यहाँ पे कर देते हैं कुछ भी empty let c equals to two plus three, two plus three ऐसा कर देते हैं। एक नॉर्मल सा फंक्शन कर रहे हैं हम लोग, है ना, उतना उस पर नहीं जाना है हम लोग को डीप में। इसमें इस फंक्शन को हम लोग क्या करते हैं, ऐड को हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक, एक और की वैल्यू पेयर में एज अ की ले लेते हैं ऐड, और वैल्यू दे देते हैं इसको हम लोग यहाँ पे दे देते हैं फोर। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे फंक्शन ऐड एज की यहाँ पे स्टोर हो चुका है, है ना, function add as a key और उसकी वैल्यू हो गई फोर। तो इस तरीके से क्या बता रहा था मैं आपको कि एक फंक्शन को भी एज अ की हम लोग दे सकते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे आपको। नेक्स्ट, यहाँ पे डुप्लीकेशन नहीं होती है, मींस अगर मैं क्या करूं, सेम ए वन है जैसे, है ना, ए वन को मैंने यहाँ दे दिया है वन, सेम मैं इसको रिपीट कर दूं दो बार और मैं ए वन को कुछ वैल्यू दे देता हूँ थ्री, देखते हैं क्या होता है। दोनों से केस में क्या है, की सेम है, वैल्यू डिफरेंट है। ये देखिए यहाँ पे देखिए आप, जो इसको वैल्यू मिला है वो कौन सा वैल्यू मिला है, सेकंड वाला मिला है। ये फर्स्ट वाले वैल्यू को ओवरराइट कर दिया और दो यहाँ पे की वैल्यू पेयर नहीं दिख रहे हैं, की तो सेम है, है ना, वैल्यूज डिफरेंट डिफरेंट है, तो जो सेकंड वाला वैल्यू होता है वो क्या करता है, उसको ओवरराइट कर देता है। ओके, तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, ये कह सकते हैं कि यहाँ पे डुप्लीकेसी नहीं होती है, है ना। यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, और मैं आपको क्या एग्जांपल दिखा सकता हूँ, हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं एरे को भी एज अ स्टोर करके रख सकते हैं। एरे स्टोर करने के लिए क्या करेंगे, इसके हम लोग अंदर हम लोग एरे ले लेंगे इस तरीके से, थ्री थ्री टू वन। ये देखिए यहाँ पे देखिए ये एरे भी स्टोर हो गया as a form of value, है ना। तो एक मैप किस तरीके से क्रिएट करते हैं, डायरेक्टली वैल्यू किस तरीके से देते हैं, आपने देख लिया। ओके, अब हम लोग क्या देखेंगे कि मैप में वैल्यूज किस तरीके से दी जा सकती है किसी फंक्शन का यूज करके, है ना। अभी तो हम लोग डिफाइन किए हुए हैं, वहां पे डायरेक्ट वैल्यू डाल दिया हमने, ठीक है। अभी Maps के कुछ फंक्शंस हैं, मेथड्स एंड प्रॉपर्टीज। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि सेट एक मेथड होता है जिसके थ्रू हम लोग वैल्यू सेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैंने एक एम्प्टी फंक्शन बनाया हुआ था, एम्प्टी मैप बनाया हुआ था, सॉरी एम वन। हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से सेट मेथड देखते हैं ना। सबसे पहले सेट मेथड का यूज करके हम लोग क्या करते हैं, एम वन को कुछ वैल्यू देते हैं, ठीक है।
तो m1 dot set, अब यहाँ पे क्या करेंगे, इस तरीके से करके हम लोग यहाँ पे करते हैं की वैल्यू पेयर का यूज, ठीक है। एक की ले लेते हैं, कोई सा भी एक की ले लेते हैं। की क्या हो सकता है, मान लो Q1 is a की, ठीक है, और कॉमा उसको वैल्यू दे देते हैं 1000 इस तरीके से, ठीक है। ये दे दिया हमने एक वैल्यू। सेम एक काम करते हैं, इसको रिपीट करते हैं, Q2 दे देते हैं हम लोग, इसको दे देते हैं 2000, ठीक है, आ, डी इसको Q3 दे देते हैं 3000, ठीक है। ये इस तरीके से हमने वैल्यू सेट कर दी, ठीक है, सेट मेथड का यूज करके। अब देखते हैं कि यहाँ पे वैल्यूज आई है कि नहीं प्रॉपरली, है ना, वर्क कर रहा है कि नहीं, कि कुछ एरर कर दिया हमने, देखते हैं यहाँ पे। ये देखिए हमने जो Q1, Q2 और Q3 यहाँ पे दिया हुआ था वो बराबर से आ गया है, है ना, यहाँ पे आ गया है, ये देखिए। तो सेट मेथड इस तरीके से वर्क करता है। हम लोग यहाँ इस सेट के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स भी डाल सकते हैं, जिस तरीके से यहाँ पे दिया था, है ना, ऑब्जेक्ट्स एंड फंक्शन के थ्रू भी वैल्यूज भेज सकते हैं। एक ऑब्जेक्ट देके देखें, देखते हैं, हमने यहाँ OBJ बनाया हुआ है ऑब्जेक्ट, उसी को ले लो आप यहाँ पे OBJ, है ना, और उसको वैल्यू दे देते हैं 4000 इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट हम लोग सेट फंक्शन के थ्रू डाल दिए, है ना, ये हमने ऑब्जेक्ट यहाँ डिफाइन किया हुआ था, वही ऑब्जेक्ट एज अ की यहाँ पे आ गया, वैल्यू 4000 हमने दे दी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, क्या हो गया, सेट मेथड, ठीक है। सेकंड एक मेथड है गेट मेथड। गेट मेथड नाम से ही समझ में आ रहा है आपको, वैल्यूज रिट्रीव करने के लिए हम गेट मेथड का यूज करेंगे। यहाँ पे ये स्मॉल रहता है ना, ये ध्यान दीजिएगा। तो गेट मेथड का यूज किस तरीके से करना है, अभी मुझे क्या करना है, मुझे M1 में मैंने सारी वैल्यूज डाल दी, ठीक है, ध्यान देना आप लोग। अभी मुझे क्या करना है, M1 में मुझे पता है कि M1 map के अंदर एक की है, पता है मुझे Q2, मुझे Q2 का वैल्यू देखना है, ओके। Q2 एक की मुझे पता हुआ है, है ना, M1 M1 map के अंदर उसकी वैल्यू क्या है मुझे देखना है। तो किस तरीके से मैं देखूंगा, वो गेट का यूज करके देखूंगा। तो कैसे करते हैं, M1 dot get, और हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे की पास कर देंगे। कौन सा की, Q2, ठीक है, इस तरीके से। अभी मुझे इसको डिस्प्ले कराना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, कंसोल लॉग का यूज कर सकता हूँ। कंसोल लॉग का यूज करके इसको वैल्यू को डिस्प्ले करा सकता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको मैं कट कर लेता हूँ, इसके अंदर डाल देता हूँ, ठीक है। ध्यान देना आप, ये देखो, यहाँ देखो 2000 हमको वैल्यू आ गया, Q2 का वैल्यू क्या आ रहा है, 2000 आ रहा है, है ना। तो गेट मेथड का यूज करके हम लोग क्या सकते हैं, किसी पर्टिकुलर की का यूज करके उसकी वैल्यू को फैच कर सकते हैं। ओके, यहां तक क्लियर है। थर्ड हम लोग क्या देखते हैं, इसकी प्रॉपर्टी होती है साइज प्रॉपर्टी। अभी तो मेथड देखा हमने, है ना, साइज प्रॉपर्टी देखते हैं। साइज क्या होता है, नाम से ही समझ में आ रहा है। अगर किसी मैप का हमको साइज देखना है तो साइज प्रॉपर्टी से यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं साइज लिख देता हूँ। चलिए कंसोल लॉग कर लेते हैं। यहाँ पे साइज, हमने हमारे पास दो मैप है, m1 dot यहाँ पे क्या कर देंगे साइज, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे 4 आ रहा है। सेम हमारे पास एक m2 भी है, उसकी भी साइज देख लेते हैं, उसकी साइज भी 4 है, है ना। दोनों में की वैल्यू पेयर क्या है, 4 4 है, ठीक है। तो ये हमको क्या बताता है कि साइज क्या है। जैसे अभी देखो यहाँ पे जितने Maps हमने प्रिंट कराए थे ना, यहाँ पे देखो Maps के अंदर ब्रैकेट में उसकी साइज आ जाती है। यहाँ पे जब कंसोल लॉग करा रहे हैं ना हम लोग, तो ये साइज जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये देखिए इस तरीके से। जैसे ये इसमें शुरू में एम्प्टी रखा था तो साइज क्या आ रही है, 0 आ रही है, है ना। तो वो साइज हम लोग को सिर्फ साइज देखना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, साइज मेथड का यूज, साइज प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट, अगर हम लोगों को कोई वैल्यू डिलीट करनी है, है ना, तो कैसे करेंगे, डिलीट मेथड का यूज करेंगे वैल्यू डिलीट करने के लिए। अगर मुझे कोई की पता है किसी पर्टिकुलर मैप के अंदर और मुझे उसका की वैल्यू पेयर उड़ाना है, वहां से डिलीट करना है। मान लो अभी हम लोग मुझे Q3 को M1 से उड़ाना है, तो मैं क्या करूंगा, मुझे पता होनी चाहिए की क्या है वहां पे, ठीक है। विदाउट नोइंग की मैं नहीं निकाल सकता ना उस वैल्यू को। तो मुझे अगर की पता है तो मैं क्या करूंगा, M1 dot delete और मैं यहाँ क्या करूंगा, की पास कर दूंगा Q3, है ना। Q3 मैं जैसे ही पास करता हूँ, यहाँ पे वो Q3 की वैल्यू पेयर उड़ चुका है, ठीक है। मुझे देखना है कि यहाँ पे से गए कि नहीं, तो मैं क्या करूंगा, मैं साइज भी देखूंगा तो देखो मुझे साइज भी कम दिखाएगा यहाँ पे। अगर मैं यहाँ साइज देखता हूँ तो यहाँ देखो साइज 3 आ गया, है ना। और मैं क्या करता हूँ, सिर्फ M1 को शो करता हूँ यहाँ पे। यहाँ देखो Q1 Q2, उसके बाद ऑब्जेक्ट आ गया, Q3 यहाँ से निकल चुका है, है ना। तो डिलीट का यूज करके हम लोग क्या कर सकते हैं, पर्टिकुलर किसी की वैल्यू पेयर को निकाल सकते हैं, है ना। यहाँ देखिए अभी नेक्स्ट क्या आता है हमारे पास, क्लियर मेथड भी है। अभी डिलीट और क्लियर मेथड क्या में डिफरेंस क्या होता है वो देखना। दोनों नाम से क्या लग रहा है, क्लियर करने का, डिलीट करने का काम कर रहा है, बट डिलीट में क्या कर रहे हैं हम लोग, पर्टिकुलर की का यूज करके हम लोग की वैल्यू पेयर निकाल रहे हैं, वहां से डिलीट कर रहे हैं। बट क्लियर में क्या होता है, हम कंप्लीट मैप को क्लियर कर देते हैं। लाइक like, अगर मैं यहाँ पे करूं m one dot clear इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पे मैं फिर से कंसोल लॉग कर लेता हूँ एम वन को देखने के लिए। अभी देखो एम वन यहाँ पे कंसोल लॉग है, इतनी वैल्यूज यहाँ दिख रही है, है ना। जैसे मैं क्लियर कर देता हूँ, देखो यहाँ पे जीरो हो गया। तो डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर में क्या होता है, कंप्लीट मैप क्लियर हो जाता है, ठीक है। Then next method है हैज मेथड, ठीक है। अभी हैज मेथड क्या करता है, मुझे किसी पर्टिकुलर मैप में देखना है कि कोई वैल्यू है या नहीं, ट्रू या फॉल्स चाहिए मुझे, है ना। तो हैज वो काम करता है। वो मुझे क्या करता है, अगर मैं की वहां पास करूंगा, अगर वो की है वहां पे, तो क्या करेगा, मुझे ट्रू पास करेगा, ट्रू रिटर्न करेगा। और अगर मैं ऐसी की डालूंगा जो वहां है ही नहीं मैप में, तो क्या करेगा, ये फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे काम करता हूँ एम वन डॉट क्लियर और इसको कमेंट कर देता हूँ ताकि वैल्यू ना जाए, ठीक है, हैश चेक करने के लिए। और हम लोग क्या करते हैं, हैज मेथड देखना है ना हमको, तो कंसोल डॉट लॉग कर लेते हैं और क्या करते हैं, M one dot has method का यूज करते हैं। और यहाँ पे क्या चेक करते हैं हम लोग कि क्यू थ्री है कि नहीं, ठीक है। क्यू थ्री हमने डाला था, क्यू थ्री है कि नहीं ये चेक करना है मुझे। मुझे यहाँ क्या क्यू थ्री है, तो यहाँ पे हमको क्या आना चाहिए, ट्रू आना चाहिए। ट्रू नहीं आ रहा है, क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे क्या किया था, डिलीट कर दिया था क्यू थ्री को, है ना। चलिए मैं क्यू वन चेक करता हूँ, तो यहाँ पे देखो क्यू थ्री यहाँ पे डिलीट हो चुका है ना, इसलिए यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। अगर मैं क्यू वन करता हूँ तो देखो ट्रू आ रहा है, क्यों? क्योंकि क्यू वन है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे क्लियर वाला जो था इसको कमेंट को हटा दूं, मतलब पूरा क्लियर हो गया है, तो अब देखो क्यू वन भी यहाँ पे फॉल्स आ रहा है, क्योंकि सारी चीजें उड़ चुकी हैं एम वन से क्लियर मेथड के थ्रू, ठीक है। तो हैश क्या करता है, ट्रू या फॉल्स रिटर्न करता है। अगर कोई की वहां पे अवेलेबल है तो ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं है फॉल्स रिटर्न करेगा। सिंपल, एकदम सिंपल। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इटरेशन। ओके, मैप में हम लोगों को इटरेशन करना है तो हम लोग किस तरीके से करेंगे। हम लोगों को सारे की वैल्यूज पेयर्स देखने हैं वन बाय वन। तो हमारे पास मैप में एक मेथड है फॉर ईच मेथड, जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, इटरेशन कर सकते हैं वन बाय वन, ठीक है। तो किस तरीके से करेंगे, हम लोग यहाँ क्या करते हैं, हम लोग यहाँ क्लियर जो हमने किया है ना इसको कमेंट कर देते हैं ताकि हम लोग इसको इटरेट कर सकें, यहाँ कुछ तो वैल्यू रहे। और मैं यहाँ लिख देता हूँ फॉर ईच, है ना, क्योंकि हम लोग इस मेथड का यूज़ करके इटरेट करने वाले हैं। ओके, किस तरीके से करेंगे देखते हैं।
तो इटरेट करना है मुझे, तो क्या करूँगा, M one dot for each, और जो मेथड है ये कॉलबैक फंक्शन कॉल करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हम लोग को इंटेलिसेंस में दिखा रहा है, कॉलबैक फंक्शन में दो पैरामीटर रहते हैं, वैल्यू की एंड मैप का जो साइज रहता है वो तीसरा रहता है, ठीक है। यहाँ पे क्या कंसोल कर लेते हैं, है ना, तीनों वैल्यूज को प्रिंट करा देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग की प्रिंट करा लेते हैं, then comma value, then comma हमारा मैप, ठीक है। इस तरीके से प्रिंट करा देते हैं, देखते हैं। ये देखिए ये किस तरीके से इटरेट हो रहा है। देखो की जो था हमारा क्यू वन वन थाउजेंड उसकी value, then map, same map को बार बार रिटर्न कर रहा है वो तीनों time, Q two two thousand and third time क्या था, एक ऑब्जेक्ट था हमारा, उसकी वैल्यू थी फोर थाउजेंड, then map. तो नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, मैप को रिटर्न नहीं कराते क्योंकि सेम बार बार वैल्यू आ रही है, है ना। नॉर्मली की वैल्यूज का ही यूज करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, इस तरीके से मैप को कमेंट कर देते हैं। क्या हो गया यहाँ पे, हाँ यहाँ पे कीज हो गया है इस तरीके से। तो देखिए की वैल्यू, की वैल्यू एंड की वैल्यू, है ना। तो इस तरीके से फॉर ईच मेथड का यूज करके हम लोग इटरेट कर सकते हैं। सेम इटरेशन हम लोग फॉर ऑफ लूप का यूज करके कर सकते हैं, जैसे फॉर ईच का यूज किया है, फॉर ईच मेथड था, फॉर ऑफ लूप यूज करेंगे हम लोग, ठीक है। देखते हैं किस तरीके से होता है। हम लोग क्या करते हैं, फॉर लूप कैसे, लेट मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ फॉर ऑफ लूप के लिए, लेट ए ऑफ, और मैं इटरेट करना चाहता हूँ, यहाँ पे काम करता हूँ मैं एम टू को कर लेता हूँ, है ना। और यहाँ पे क्या करते हैं, कंसोल लॉग कर लेते हैं, लॉग, और मैं यहाँ पे ए को कंसोल लॉग कर लेता हूँ। ये देखो यहाँ पे मुझे ये इटरेट करके दे दिया है, देखो A one then array A two उसकी वैल्यू, थर्ड में क्या था ऑब्जेक्ट था एक, फोर्थ में एक फंक्शन था एम टू में, है ना। तो इस तरीके से फॉर ऑफ लूप का यूज करके हम लोग इटरेट कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे फॉर ईच और फॉर ऑफ के वैल्यूज मिक्स हो गए हैं, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे कंसोल और बीच में डिवाइडर बना देते हैं इसके, ताकि थोड़ा सा समझ में आ जाए। यहाँ पे लिख देता हूँ फॉर ऑफ लूप, है ना, तो थोड़ा सा डिफरेंस समझ में आएगा आप लोगों को। ये देखो ये जो फॉर ऑफ लूप है ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो ये देखो इस तरीके से इसने इटरेट करके दिया है यहाँ पे, है ना। सबसे पहले साइज दिया, फिर वैल्यू, उसका की दिया, देन वैल्यू दिया, साइज की वैल्यू। इस तरीके से फॉर ऑफ लूप के थ्रू भी हम लोग इटरेट कर सकते हैं। थर्ड, हम लोग क्या कर सकते हैं, एंट्रीज का भी यूज कर सकते हैं।
एंट्रीज जो हमारा मेथड है उसका भी यूज कर सकते हैं हम लोग, और वो हम लोग फॉर ऑफ लूप के ही अंदर यूज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एंट्रीज, ठीक है, एंट्रीज मेथड का यूज करना है हम लोग को। तो फॉर ऑफ लूप का यूज करके कैसे एंट्रीज का यूज करेंगे, फॉर मैं काम करता हूँ लेट बी ऑफ, अभी मैं क्या करता हूँ एम वन की एंट्रीज देखती है ना, तो एम वन डॉट, देखो यहाँ पे एंट्रीज जैसे कि ई मैं टाइप करूंगा, यहाँ देखिए एंट्रीज आ गया, तो एंट्रीज मेथड का यूज कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। देन मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सीधा कंसोल लॉग कर देते हैं, क्या क्या रिटर्न करते हैं समझ में आ जाएगा। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ बी को प्रिंट कराता हूँ, और ये देखिए, और यहाँ पे कंसोल लॉग एंट्रीज का डिवाइडर बना देते हैं ताकि समझने में आसानी हो, है ना, नहीं तो क्या मिक्स हो रहे हैं ना सारे वैल्यूज। ये देखिए यहाँ से एंट्रीज शुरू हो रहा है, है ना, एंट्रीज मेथड, इसके थ्रू भी हम लोग इटरेट कर सकते हैं किस तरीके से हो रहा है, देखो सेम हो रहा है, है ना। एम वन को ही हमने इटरेट किया तो क्यू तो वन थाउजेंड की वैल्यू पेयर के फॉर्म में इटरेट हो गया, और यहाँ पे फर्स्ट में साइज दिखा रहा है उसका। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, for each method and entries method का यूज कर सकते हैं एंड फॉर ऑफ लूप का यूज कर सकते हैं। तो फॉर ऑफ लूप का यूज करके हम लोग एंट्रीज का यूज यहाँ पे कर रहे हैं, तो ये तीनों तरीके से हम लोग इटरेट कर पा रहे हैं, है ना। तो ये हमने देखा Maps के बारे में, इसके सारे मेथड्स के बारे में देखा, और एक प्रॉपर्टी थी इसकी साइज, उसको भी देखा, है ना, किस तरीके से एंट्री करते हैं, डिलीट करते हैं, इटरेट करते हैं, सारा हमने देख लिया। कहीं पे भी आपको डाउट आए तो आप कमेंट करो, मैं फिर उस पर्टिकुलर मेथड या प्रॉपर्टीज के बारे में भी डिटेल में एक वीडियो बना दूंगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।